तो इसमें हम तीन त्रही करिया है पड़ेंगे वूड्स वूड्स फिटिंग और फिटिंग अभी करिया वोर्ज रियक्शन में एल के लह राइड यानि आर एक्स सोडियम दातु के साथ इत्थर की परजेंस में सुस्क इत्थर ड्राई इत्थर लेना मस्ट है सुस्क इत्थर की उपस्तिती में किरिया होगी तो 2NX यहां से रिप्लेश यह नहर जाएगा तो आर सिंगल वोड आर प्लस 2NX अंतिम परिणाम पराप्त होगा यह जो आरर है यह जितने कारवन की आर एक्स उससे दुगने कारवन की एलकेन होती है वोड फिटिंग रियक्शन में ध्यान रखने वाली बात यह है कि आर एक्स और दूसरी यह तो है एलिफेटिक जिसको हम एलकिल हलाइड बोलेंगे और यह है अरोमेटिक हेलाइड और विद सोडियम सोडियम के साथ में आर एक्स प्लस टू एने प्लस एक्स सी सिक्स एक्स पाईड तो टू एने एक्स यहां से टू एने एक्स का रिप्लेस्मेंट कर दो ऐसा करने पर जो रिजल्ट मिलेगा तो आर शिंगल वांड यह बेंजीन रिंग तो बेंजीन रिंग पर डारेक्ट अलकिल समाज़ेगा और अलकाईल बेंजीन मिलेगा यहां भी उपस्तिती ड्राई इथर सुस्क इथर की है इसी परकार फिटिंग अभिकिरिया फिटिंग अभिकिरिया में हैलो एरील या एरिल हैलाइड और सोडियम इसकी रियक्शन करवाएंगे हम तो C6H5 X प्लास 2NA प्लास X C6H5 ड्राई यानि सुस्क इथर की परजेंश में रियक्शन होगी और 2NAX ये साइड हो जाएगा और इस परकार रियक्शन करणा तो ये-पनल । ये रप्लाओ ये-पनल । मैं अभिक्शन की परजेएगा वैएगा परेपनल हमें तीन प्रकार की उत्पाद मिलेंगे प्लोरो साइकलो ब्रूटेन तो टू एनेसीयल निकलने के पश्चाद इस प्रकार प्रोड़क्ट मिलेगा और टू एनेसीयल बार हो जाएगा इसे प्रकार अगर हम इसके प्रोड़क्ट की बात करें तो आपको यह सोडियम यहां रखना चाहिए टू एने प्लाज अब यह जो सीयल है इसका मॉडिफिकेशन करके और इसी तरह से इस सीयल को भी यहां से अटा करके और टू एनेस सीयल यहां से यह बोन ब्रेकरे और मिलने वाला उत्पाद बाई साइक्लो हो जाएगा प्लास टू एनेसीयल बाहर इसे प्रकार ब्रोमो और सीयल होने पर भी हमें बाई साइक्लो प्रोड़क्ट मिलेगा और टू एनेस एनेसीयल और एनेसीयल और एनेसीयल और एनेसीयल प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट वूट्ज अभी किरिया की किरियविदी को हम दो प्रकार से बता सकते हैं नमबर वन मुक्तमलक और नमबर दो आइनिक और एसम यानि सब्टिटुटिशन नुक्लियोफायल नाभिक्ष ने ही प्रतीश थापन यानि आइनिक किरिया भी तो सबसे पहले फ्री रेडिकल मेकनिजम मुक्तमलक किरिया भी एलकिल राइड आर एक्स इसमें जो सिंगल बॉल होता है उसको टू इलेक्ट्रोन से शो कर दें आपने सोडियम जो एटम या परमानू होता है उसका अगर हम एटोमिक नमबर इलेवन या ग्यारा से देखते हैं कि टू एट वन इसका इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिरेशन होता है और ये जो वन इलेक्ट्रोन इसके वैलें सेल में या सिंगता कोस में मिलेगा तो सबसे पहले इस बंद का समांस विदलन होगा इसको हम होमो लिटिक फिशन कहते हैं तो समांस विदलन के बाद आर यानि एलकल मुक्त मुल्क बनेगा और सोडियम और एक्स ये दोनो एन एक्स बना लेंगे अगर इसी परकार दो मॉल्क्यूल या अनू आर एक्स के लेंगे और दो ही सोडियम परमानू या एटम लें तो हमें दो फ्री रेडिकल मिलेंगे और टू एन एक्स ये जो टू आर यानि आर फ्री रेडिकल दूसरा आर फ्री रेडिकल दोनों ही अलकाईल फ्री रेडिकल है वो उर्जावान एनर्जेटिक ये उर्जावान स्पेसिज होती है और जो आपस में किरिया करके आर सिंगल वान आर यानि सिंगल वान फ्री रेडिकल कर लेगी इस तरह से एलकेन बन जाती है आइनिक और एसन किरिया विदी यानि नाभिक्स नहीं प्रतिस्थापन किरिया विदी इसमें आर एक्स यानि हेलो एलकेन ये टू इलेक्ट्रों जिसमें एक्स यानि हेलोजन की विद्धूत रिंता या इलेक्ट्रों नेगेटिविटी कार्वन से ज्यादा होती है तो इलेक्ट्रों नेगेटिविटी अफ कार्वन हेलोजन इस ग्रेटर देन इलेक्ट्रों नेगेटिविटी अफ कार्वन इस कंडिशन में दोनों इलेक्ट्रों एक्स अपनी और एट्रेक्ट करेगा और आर पार्शिल पोजिटिव एक्स पार्शिल नेगेटु तद पस्चाद सूडियम दातु के साथ रियक्शन होगी तो आर एने प्लस एने एक्स ये सार्ट यानि लावन तद आर नेगेटिव और एने पोजिटिव ये जो आर नेगेटिव है ये एज एन नुक्लियो फाइल यानि नाविक्स नेही के रूप में एक्ट करेगा आर एक्स दूसरा मुल्कु ले रहा हूँ मैं जिसका आर पार्शिल पोजिटिव एक्स पार्शिल नेगेटिव इस नाविक्स नेही आर माइनस के साथ एस एंड टू किरियाविदी से कारवन पर अटेक करेगा और ये एक्स इलेक्ट्रोन यहां से टू इलेक्ट्रोन लेकर के ये एक्स परतिस थापित होगा तो आर और आर दोनों से हमें एल की प्राप्त होती है प्लस एक्स माइनस जो एने प्लस के साथ एने एक्स यानि लावन के रूप में अलग हो जाएगा इस परकार वुट्स अव किरियाविदी को आइनिक और मुक्त मुलक दोनों के दोरा हम समझा सकते हैं झाल